Hello everyone, CADD Nest YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अर्शिया। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं एक्सेल में थ्री डी रेफरेंस का उपयोग कब और कैसे किया जा सकता है। थ्री डी रेफरेंस यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, जहां पे हम विथआउट यूजिंग फार्मूला सेल्स को यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं। जहां पे हम सिर्फ सेल्स को यूज़ करने की बात आएगी तो हम क्या करेंगे, एडिशन को यूज़ करेंगे, माइनस को यूज़ करेंगे, डिवीजन को यूज़ करेंगे, प्रोडक्ट्स को यूज़ करेंगे। बट आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी एग्जैक्टली एक पर्टिकुलर सेल को यूज़ करके हम कैसे कैलकुलेशन कर सकते हैं विथआउट यूजिंग फार्मूला। देखिए इधर पे मैंने एक डेटा लिया हुआ है जिसमें मैंने मेन शीट में सिर्फ कोर्स लिया हुआ है और थ्री मंथ्स इधर पे मैंने लिए हुए। कोर्स में मैंने CAD, Tally, basic, advance Excel courses add किए हुए हैं। इधर पे मुझे देखना है जनवरी में कितने स्टूडेंट्स ज्वाइन हुए हैं, फरवरी में कितने स्टूडेंट्स ज्वाइन हुए हैं, मार्च में कितने स्टूडेंट्स ज्वाइन हुए हैं। तो देखिए एग्जाम्पल के मैं एग्जाम्पल के लिए इधर पे मैंने टू ब्रांचेस लिए हुए हैं जिसका मैंने नेम इधर पे ऐड किया है M L M. M L M में कितने स्टूडेंट्स ज्वाइन हुए हैं जनवरी मंथ में एंड फरवरी मंथ और मार्च मंथ में कितने स्टूडेंट्स ज्वाइन हुए हैं। ऐसे ही मैंने और एक नेम इधर पे रीनेम किया है, उसका नाम मैंने दिया है एस एच पी। इधर पे कितने स्टूडेंट्स ज्वाइन हुए हैं जनवरी मंथ, फरवरी मंथ और मार्च मंथ में। तो मुझे कैलकुलेट करना है। ऐसा कैलकुलेट हम बहुत सारे फॉर्मेट्स में कर सकते हैं, जहाँ पे आप एक स्टॉक रिपोर्ट मेंटेन कर रहे हो, जहाँ पे आप एक बिल्डिंग मेंटेन कर रहे हो, जहाँ पे आप स्टूडेंट डिटेल्स मेंटेन कर रहे हो। आपको तब कैलकुलेशन करने के लिए बहुत सारे फॉर्मूलेस का उपयोग करना पड़ेगा। बट मैं इधर पे आपको सिर्फ दो मिनट एक सेकेंड में आपको यूज़ करके बताऊंगी कि थ्री डी रेफरेंस का उपयोग करके आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। इधर पे देखिए मैं इधर पे इक्वल टू साइन से यूज़ करूंगी। इक्वल टू साइन लगा के मैं इधर पे सम फार्मूला लगा रही हूँ। सम फार्मूला लगाने के बाद आपको नेक्स्ट शीट जाके सेलेक्ट करने का कोई भी ज़रूरत नहीं रहेगी, because मैंने इधर पे रीनेम दिया हुआ है एम एल एम। तो मैं इधर पे एम एल एम ऐड कर लूँगी और सेमी कॉलम को यूज़ करूँगी, कोलन को यूज़ करूँगी। कोलन को यूज़ करने के बाद नेक्स्ट शीट में मैंने रीनेम दिया है एस एच पी, तो मैं इधर पे एस एच पी लूँगी। एक्सक्लेमेटरी साइन को इधर पे आप यूज़ करना है। यूज़ करने के बाद आपको देखना है कि जनवरी कौन से कॉलम सॉरी कोर्स कौन से कॉलम और कौन से रो में है। देखिए इधर पे आप देख सकते हो, मैं देख रही हूँ जनवरी मंथ का, जनवरी मंथ का देख रही हूँ तो कौन से कॉलम में है, जनवरी मंथ सी कॉलम में है और कौन से रो में है, टू रो में है। इधर पे आप कोर्स देख सकते हो, कोर्स कौन से कॉलम में है, बी कॉलम में है। और मैं इधर पे कैट स्टूडेंट्स का डिटेल देख रही हूँ, कौन से रो में है, टू रो में है। तो इधर पे मैं क्या करूँगी, बी टू ऐड कर लूँगी। बी टू ऐड करके ब्रैकेट क्लोज करके मैं एंटर देने पे देखिए इधर पे सिक्सटी फाइव दिखा रहा है। क्यों इधर पे सिक्सटी फाइव दिखा रहा है, देखिए आप देख सकते हो एम एल एम में जनवरी मंथ में कितने स्टूडेंट्स ज्वाइन हुए, ट्वेंटी स्टूडेंट्स ज्वाइन हुए और S H S H P में कितने स्टूडेंट्स ज्वाइन हुए, फोर्टी फाइव स्टूडेंट्स ज्वाइन हुए हैं।
जैसे कि हम अभी अब मैं आपको कैलकुलेट करके दिखाऊंगी। देखिए इधर पच्चीस प्लस सिक्सटी फाइव कितना हो रहा है, सिक्सटी फाइव इधर पे डायरेक्टली दिखा रहा है। ऐसे क्या कर सकते हो आप, थ्री डी रेफरेंस का फार्मूला उपयोग करके एक ही टाइम पे आप क्या कर सकते हो, आपका पूरा कैलकुलेशन कर सकते हो। अगर मैं इधर पे ड्रैग डाउन करूंगी तो देखिए ऑटोमेटिकली इधर पे आपका आंसर दिखाई देगा। ड्रैग डाउन करने से आपको क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली ये ड्रैग डाउन करके आपको पूरा आंसर बता देगा। ऐसे करके आप क्या कर सकते हो, थ्री डी रेफरेंस का उपयोग कर सकते हो। बट इंपॉर्टेंट नोट है, इस इसको आपको बहुत ज़्यादा यूज़ करना है। जैसे कि देखिए इधर पे मैंने कॉलम्स और रोज को लेके मैंने इधर पे फार्मूला लगाया है। तो इधर पे देखिए मैंने कौन से कॉलम में लिया है, इधर पे मैंने बी वन में लिया है। तो एम एल एम में भी कौन से फॉर्मेट में रहना चाहिए, वो बी वन फॉर्मेट में ही रहना चाहिए और एस एच पी में भी बी वन फॉर्मेट में ही रहना चाहिए। ऐसे करके क्या कर सकते हो आप, थ्री डी रेफरेंस का उपयोग कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you, bye bye.